दोस्तो पिछली वीडियो में मैंने आप सबसे CRT LCD प्लाजम जैसी डिस्प्ले टेकनलोजी पर चर्चा की थी कि वो किस तरह काम करती हैं और आज मैं आप से OLED डिस्प्ले पर बात करने वाला हूँ नमस्कार दोस्तो मेरा नाम मुईत आप देखने टेकने दन लेट स्टार्ट दोस्तो OLED डिस्प्ले जिसकी फुल फर्म होती है Organic Light Emitting Diode दोस्तो OLED डिस्प्ले और गनिक मैटेरियल से बनाए जाते हैं जो एलेक्टिसिटी के एप्लाई होने पर लाइट एमिट करते हैं OLED को LCD डिस्प्ले की तरह बैक लाइट और फिल्टर की जरूत नहीं होती और ये पतले फ्लेक्सिबल और रूलेबल भी बनाए जा सकते हैं दोस्तों ये तो हुआ OLED डिस्प्ले के बारे में अब बात कर लेते हैं ये काम कैसे करता है दोस्तों OLED डिस्प्ले पैनल में में चार लेयर्स होते हैं Cathode लेयर, Anode लेयर, Emissive लेयर और Conductive लेयर दोस्तों होता ये है जब Cathode लेयर और Anode लेयर पर पावर सप्लाई की जाती है तब Electron Cathode लेयर से Receive होते हैं और Emissive Layer और Conductive Layer से होते हुए Anode Layer के जरिये बहार निकल जाते हैं जिससे होता ही है, Emissive Layer Negatively Charge हो जाती है और Conductive Layer Positively Charge हो जाती है जिससे Positively Charge Particle Negatively Charge Electron की तुल्ला में बहुत अधिक एक्टिव होते हैं इसलिए वो Conductive Layer से Emissive Layer पर जम करते हैं जिससे Positively Charge Particle Negatively Charge Electron से कमाइन हो जाते हैं और Light Emits करते हैं जिसको दूसरे शब्दों में Recombination भी कहते हैं दोस्तो ये तो हुआ OLED डिस्प्ले क्या है और कैसे काम करती है अब बात कर लेते हैं इसका Invent कब और किस ने किया था दोस्तो OLED डिस्प्ले जिस Organic Semiconductor से बनी है इसको 1970 में Allen Heiger, Allen McDermid and Hedy की सिरकावा दोरा डिसकवर किया गया था दोस्तो मैं आपको यहां पता दू OLED डिस्प्ले दो परकार की होती हैं जिन में से एक होती है OLED और दूसरी होती है P-Lets यानि की Polymer Light Emitting Diode जो Light Emitting करने के लिए Large Plastic Molecules यानि की Polymers का यूज करती है जिसको Light Emitting Polymers यानि की LEP भी कहते हैं दोस्तो बस फिलेकले ही इतने इस वीडियो में अगर आप कोई है वीडियो पसंद आती तो इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए अपने फ्रेंड के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो मिलते अगले वीडियो में गुड़ बाई